आप सभी का FD CLASSES में स्वागत है। आज हम cgpsc e-pathshala के छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण के नोट्स के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं उन सारे क्वेश्चन को MCQs के माध्यम से सॉल्व करेंगे। यह छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण का तीसरा वीडियो है। इससे पहले पहला और दूसरा वीडियो अपलोड किया जा चुका है, आप उसे भी देख लीजिए क्योंकि अभी एग्जाम में इससे क्वेश्चन बनते हैं। चलिए तो पहला क्वेश्चन देखते हैं। वित्तीय वर्ष 2021-22 में कुल अनुमानित प्राप्तियां कितना है? तो इनका सही आंसर है वित्तीय वर्ष 2021-22 में कुल अनुमानित प्राप्तियां सत्तानवे हज़ार एक सौ पैंतालीस करोड़ रुपए अनुमानित है। ध्यान देंगे, जिसमें राजस्व प्राप्ति उन्यासी हज़ार तीन सौ पच्चीस करोड़ रुपए है और पूंजीगत प्राप्तियां सत्रह हज़ार आठ सौ पच्चीस करोड़ रुपए हैं। चलिए अगला प्रश्न है, वित्तीय वर्ष 2021-22 में कुल अनुमानित व्यय कितना है? तो इनका सही आंसर है 2021-22 में कुल अनुमानित व्यय सत्तानवे हज़ार एक सौ छः करोड़ रुपए अनुमानित व्यय है। ध्यान देंगे, जिसमें राजस्व व्यय तिरासी हज़ार सत्ताईस करोड़ रुपए है और पूंजीगत व्यय तेरह हज़ार आठ सौ उनचालीस करोड़ रुपए है। चलिए अगला प्रश्न है, यह वेरी आईएमपी क्वेश्चन है, यह व्यापम में पूछा गया प्रश्न है। इससे संबंधित व्यापम में हो या पीएससी में किसी भी एग्जाम में एक न एक क्वेश्चन जरूर बनते हैं। चलिए ध्यान देंगे, मुद्रास्फीति की अवधि में क्या होता है? तो इनका सही आंसर है मुद्रास्फीति की अवधि में वस्तुओं की कीमती कीमत में वृद्धि होती है। ध्यान देंगे, मुद्रास्फीति का शाब्दिक अर्थ है मुद्रा का प्रसार होने से है। अवधि में मुद्रा का मूल्य गिर जाता है जबकि मूल्य बढ़ जाता है, वस्तु के मूल्य बढ़ जाता है। चलिए आगे हैं, छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 में राजस्व प्राप्ति कितने करोड़ रुपए अनुमानित है? तो इनका सही आंसर है राजस्व प्राप्ति उन्यासी हज़ार तीन सौ पच्चीस करोड़ रुपए अनुमानित है। चलिए ध्यान देंगे, राजस्व प्राप्ति में पिछले वर्ष की तुलना में अनुमानित वृद्धि 16.7% की वृद्धि हुई है। इसे जरूर ध्यान दीजिए क्योंकि इसे एग्जाम में क्वेश्चन बने हुए हैं। चलिए आगे हैं, छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 में राजस्व प्राप्ति के अंतर्गत कर राजस्व के राजस्व प्राप्ति में कितना प्रतिशत योगदान है? इसमें आपको यह बताना है कि राजस्व प्राप्ति के अंतर्गत कर राजस्व के राजस्व प्राप्ति में कितना प्रतिशत योगदान है। चलिए इसमें ध्यान देंगे, इनका सही आंसर है इकसठ दशमलव जीरो दशमलव पाँच प्रतिशत कर राजस्व का राजस्व प्राप्ति में योगदान है। चलिए ध्यान देंगे, कर राजस्व में पिछले वर्ष की तुलना में 17.11% की वृद्धि हुई है, इसे भी ध्यान देंगे। चलिए अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 में कर राजस्व के अंतर्गत केंद्रीय करों में कितने करोड़ रुपए की प्राप्ति हुई है? कर राजस्व के अंतर्गत केंद्रीय करों से कितने करोड़ रुपए की प्राप्ति हुई है, इसे बताना है। तो इनका सही आंसर है इक्कीस हज़ार छः सौ पचहत्तर करोड़ रुपए की केंद्रीय करों से प्राप्ति हुई है। चलिए ध्यान देंगे, केंद्रीय करों से पिछले वर्षों की तुलना में बीस दशमलव सात प्रतिशत की वृद्धि हुई है, इसे भी ध्यान देंगे। चलिए अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण दो हज़ार इक्कीस बाईस में कर राजस्व के अंतर्गत स्वयं के करों में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? आपको इसमें यह बताना है कि कर राजस्व में स्वयं के करों से कितने करोड़ रुपए की वृद्धि हुई है। तो इनका सही आंसर है चौदह दशमलव उन्नीस प्रतिशत की वृद्धि हुई है। चलिए ध्यान देंगे, स्वयं की करों से पच्चीस हज़ार सात सौ पचास करोड़ रुपए की प्राप्ति हुई है, जो कर राजस्व के तिरपन दशमलव सत्तर प्रतिशत है, जो कर राजस्व प्राप्ति में सर्वाधिक है। इसे ध्यान देंगे, कर राजस्व में स्वयं की करों की सर्वाधिक प्राप्ति होती है। चलिए अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण दो हज़ार इक्कीस बाईस में राजस्व प्राप्ति के अंतर्गत गैर कर राजस्व कितने करोड़ रुपए हैं? तो इनका सही आंसर है गैर कर राजस्व तीस हज़ार नौ सौ करोड़ रुपए अनुमानित हैं। चलिए ध्यान देंगे, गैर कर राजस्व में पिछले वर्ष की तुलना में चौदह दशमलव पैंतालीस करोड़ रुपए की वृद्धि हुई है, इसे भी ध्यान देंगे क्योंकि इससे क्वेश्चन बन रहे हैं। चलिए आगे हैं, छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण दो हज़ार इक्कीस बाईस में गैर कर राजस्व के अंतर्गत केंद्रीय सहायता से कितने करोड़ रुपए की प्राप्ति हुई है? यह वेरी आईएमपी क्वेश्चन है। केंद्रीय सहायता से कितने करोड़ रुपए की प्राप्ति हुई है, इसे जरूर ध्यान रखिए। गैर कर राजस्व में केंद्रीय करों से सहायता राशि इक्कीस हज़ार छः सौ पचास करोड़ रुपए की प्राप्ति हुई है। चलिए आगे है, ध्यान देंगे, जो कि गैर कर राजस्व में केंद्रीय सहायता की हिस्सा सत्तर दशमलव जीरो छः प्रतिशत है। गैर कर राजस्व में सबसे ज़्यादा केंद्रीय सहायता होता है, इसे याद रखिए, केंद्रीय सहायता की हिस्सा सबसे अधिक होती है। आगे हैं, केंद्रीय सहायता से पिछले वर्ष की तुलना में सत्रह दशमलव जीरो प्रतिशत तीन की वृद्धि हुई है। चलिए आगे है, ध्यान देंगे, छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण दो हज़ार इक्कीस बाईस में राजस्व व्यय के प्रमुख गैर योजनागत व्यय हैं, तो इनका सही आंसर है प्रमुख गैर योजनागत व्यय हैं ब्याज अदायगी, पेंशन और सब्सिडी सभी गैर योजनागत व्यय हैं जिससे सरकार को नहीं प्राप्ति होती है। इसमें सिर्फ सरकार का व्यय होता है, इससे कोई सरकार को इनकम प्राप्त नहीं होता। चलिए आगे हैं, निम्न में से अप्रत्यक्ष कर है, तो इनका सही आंसर है निगम कर, आयकर, उत्पादन कर, ये सभी अप्रत्यक्ष कर है। इसे एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, आप इसे जरूर ध्यान दीजिए। चलिए अगला प्रश्न है, वर्तमान में भारत में नीचे की ओर गिरती अर्थव्यवस्था से आप क्या अर्थ लगाते हैं? तो इनका सही आंसर है, यह वापा में पूछा गया प्रश्न है, इनका सही आंसर है सुस्ती की अर्थव्यवस्था है। ध्यान देंगे, इस काल में भारतीय अर्थव्यवस्था का विकास दर माइनस तेईस प्रतिशत तक गिर चुका था, इसलिए इस काल में भारतीय अर्थव्यवस्था को सुस्ती अर्थव्यवस्था से संबोधित किया गया है। चलिए आगे देखते हैं।
यदि हमारे वीडियो आपके लिए यूज़फुल है तो लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट और शेयर ज़रूर करें, क्योंकि आपका एक लाइक और कमेंट हमें वीडियो बनाने के लिए मोटिवेट करता है।